Hello everyone, welcome back to all again on my channel. तो स्टूडेंट, आज हम अपनी हिंदी की पेडागोजी में आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट टॉपिक पे मूव करेंगे। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा रहेगा अधिगम में व्याकरण की भूमिका क्या होती है। ठीक है, तो देखिए व्याकरण को हम क्यों यूज़ करते हैं, ताकि जो भाषा का है, भाषा का जो शुद्ध रूप है उसको हमें प्रयोग करना आ जाए, तो वहाँ पे हमें व्याकरण की ज़रूरत होती है। भाषा को शुद्ध रूप से प्रयोग करने के लिए हम चार कौशल ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, चार स्किल की आवश्यकता होती है और वो इसी क्रम में आपको याद रखना है। पढ़ना नहीं, इस क्रम में नहीं था भाई, उल्टा लिख रखा है, सुनना, बोलना, लिखना और पढ़ना। तो ये इस क्रम में आपको ध्यान रखना है, कई बार क्रम भी आपसे पूछ लेते हैं। तो ये चार कौशल है, पढ़ना, लिखना, बोलना और सुनना। शुद्ध भाषा सीखने के लिए व्याकरण का ज्ञान एवं प्रयोग आवश्यक होता है। ये बात हम, हमें सभी को पता है, बचपन से हमें सिखाया जाता है कि व्याकरण की ज़रूरत क्यों होती है। वैसे तो भाषा को प्रयोग करना सभी को आता है, लेकिन उस भाषा को शुद्ध रूप से प्रयोग करने के लिए हमारा उच्चारण सही हो, हमारे, हम, हमसे कोई गलती ना हो, कहाँ हमें पूर्ण विराम लगाना है, कहाँ हमें कोमा लगाना है, कहाँ फुल स्टॉप लगाना है, तो ये सारी चीज़ें जो है ना, ये हम व्याकरण का प्रयोग करके सीख सकते हैं। ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि हमें अगर शुद्ध भाषा सीखनी है तो उसके लिए व्याकरण का ज्ञान होना, उसका कहाँ पे प्रयोग होगा, ये आवश्यक है। ठीक है, और उसी के लिए जो व्याकरण है उसका शिक्षण किया जाता है। ठीक है, अब व्याकरण का अर्थ और परिभाषा हम समझते हैं आ, कुछ शिक्षा शास्त्रियों के अनुसार। सबसे पहले है डॉक्टर जैगर के अनुसार, ये क्या मानते हैं, प्रचलित भाषा संबंधी नियमों की व्याख्या। भाषा संबंधी जो भी नियम है, जैसे हम मैथ में क्या करते हैं, मैथमेटिकल फॉर्मूले होते हैं, उनके अकॉर्डिंग हम मैथ के क्वेश्चन निकालते हैं। इसी तरीके से अगर हम हिंदी में बात करें तो भाषा से संबंधी जितने भी नियम होते हैं ना, उन नियमों की व्याख्या ही हमारा व्याकरण है। स्वीट ने क्या बोला है, व्याकरण भाषा का व्यवहारिक विश्लेषण अथवा उसका शरीर विज्ञान है। ठीक है, व्याकरण जो है ना वो भाषा का कि हमें व्यवहार में चीज़ों को कैसे विश्लेषण करना है, वो चीज़ व्याकरण है, और उसका जो शरीर है वो क्या है, विज्ञान है। डॉक्टर ह्यूम ग्रिल्ड के अनुसार भाषा के रूप में सार्थक एवं शुद्ध व्यवस्था ही व्याकरण है। जब भाषा में आप शुद्ध रूप से बोलना, सार्थक शब्दों को समझना, जो ये हमें आता है वो किसकी वजह से आता है, व्याकरण है, तो ये ही व्याकरण है। अब हम पढ़ते हैं व्याकरण की भूमिका क्या होती है।
देखिए, सभी को पता है कि हमें व्याकरण के कुछ नियमों का ज्ञान होना चाहिए। तो व्याकरण के नियमों का ज्ञान छात्रों में मौलिक वाक्य संरचना की योग्यता का विकास करता है। ठीक है, किसका ज्ञान अगर देखिए, अगर हमें व्याकरण का ज्ञान नहीं होगा ना तो हमें वाक्य संरचना करनी भी नहीं आएगी। ठीक है, तो व्याकरण के ज्ञान की वजह से ही हम वाक्य को को संरचना या वाक्य को बना पाते हैं। ठीक है, तो वाक्य संरचना की योग्यता का विकास करता है व्याकरण के नियमों का ज्ञान, कि शुद्ध रूप से कैसे लिखना है, बोलने के कौशल का विकास करता है। ठीक है, व्याकरण का ज्ञान अगर हमें होगा तो हमें चीज़ों को शुद्ध रूप से, से उच्चारण हम उसका कर पाएंगे, बोलने के कौशल का विकास हमारे अंदर होगा। सेकंड क्या है, विद्यार्थियों में भाषा की अशुद्धता को समझने की शक्ति का विकास करना। अब बच्चे ने भाषा बोली, अब वो भाषा अशुद्ध है तो वो अशुद्ध कैसे है आप उसको समझाएंगे ना। आपने ये भाषा बोली, ये अशुद्ध थी, तो ये अशुद्ध कैसे थी, वो आप उसको किस तरीके से समझाएंगे? अगर आप उसको व्याकरण की नॉलेज देंगे, उसको ग्रामर की नॉलेज होगी, तभी आप विद्यार्थी को उसकी भाषा की अशुद्धता के बारे में समझा सकते हैं। तो भाषा की अशुद्धता को समझने की शक्ति का विकास भी व्याकरण की वजह से होता है। विद्यार्थियों को शुद्ध उच्चारण की शिक्षा प्रदान करना। अब बच्चे ने गलत बोला, गलत प्रोनाउंशिएट किया, तो आपने उसके उच्चारण को सुधारा। ठीक है, नहीं बेटे हम इसको ऐसे नहीं ऐसे बोलेंगे, तो शुद्ध उच्चारण आपने जो सिखाया वो शुद्ध उच्चारण आप कैसे सिखा पाए जब आपको व्याकरण की नॉलेज थी, तो ये इसमें भी हेल्प करेगा। नेक्स्ट है, व्याकरण से भाषा का शुद्ध प्रयोग सीखना तथा भाषा में दक्षता प्राप्त करना। अब देखिए, व्याकरण ही है जो हमारी हेल्प करता है कि हमें भाषा को शुद्ध रूप से कैसे प्रयोग करना है। हम अपने जो डेली लाइफ है उसमें भाषा का प्रयोग करते हैं, हम प्रोफेशनल लाइफ में भाषा का प्रयोग करते हैं, तो वो भाषा का प्रयोग शुद्ध हो, चाहे वो हिन्दी में हो चाहे वो इंग्लिश में हो, वो होगा किसकी वजह से? ग्रामर की वजह से होगा, व्याकरण की वजह से होगा, और तभी हम भाषा पे दक्षता प्राप्त कर पाएंगे। ठीक है, विद्यार्थियों को विभिन्न ध्वनियों का ज्ञान देना। अब बच्चों को स्टार्टिंग से ही सिखाया जाता है, बेटे ये स्वर होते हैं, ये व्यंजन होते हैं, तो ये ध्वनियाँ ही तो होती हैं, क ख ग घ ड, तो ये सारी जो ध्वनियाँ हैं उनका ज्ञान हमने बच्चे को कैसे दिया, उनका ज्ञान भी हमने व्याकरण की हेल्प से दिया। तो हम ये कह सकते हैं कि छात्रों को वाक्य रचना के नियम एवं विराम चिन्ह कहाँ लगाना है, उनका शुद्ध प्रयोग कहाँ करना है, वो भी व्याकरण की हेल्प से हुआ। तो व्याकरण के बिना ना जो स्पष्ट जो संचार है, मतलब आपका जो क्लियर कम्युनिकेशन है दूसरों के साथ, अपने विचार प्रकट करने के लिए, आप फीलिंग शो करने के लिए, अपने भाव दिखाने के लिए, वो असंभव है। ठीक है, तो व्याकरण का ज्ञान बहुत ज़रूरी है। व्याकरण विधियों को शुद्ध सूक्ति, लोकोक्ति, मुहावरे आदि का अर्थ निकालने के योग्य बनाता है। वो व्याकरण ही है जिसकी वजह से हम किसी सूक्ति का, लोकोक्ति का, मुहावरे का अर्थ निकाल पाते हैं। ठीक है, तो ये था भाई व्याकरण का रोल। आगे पढ़ लेते हैं। व्याकरण के द्वारा संप्रेषण तथा लेखन कौशल का विकास। अब संप्रेषण क्या होता है आपको ध्यान रखना है, कम्युनिकेशन होती है हमारी, जिससे हम अपने जो भी हमारे विचार हैं, मन के भाव हैं, वो दूसरों के आगे प्रस्तुत कर पाते हैं। ठीक है, कम्युनिकेशन के थ्रू। और व्याकरण का रोल किसमें पढ़ना है भाई, लेखन। लेखन मतलब जो आप लिखते हैं, आपकी जो राइटिंग स्किल है उसकी डेवलपमेंट व्याकरण की हेल्प से कैसे होती है, ये अब हम स्टडी करेंगे। संप्रेषण तथा लेखन कौशल के विकास में व्याकरण की भूमिका का बहुत ही महत्व है, क्योंकि बिना व्याकरण के ज्ञान के संप्रेषण और लेखन कौशल का विकास संभव नहीं होता। अगर देखिए आपको व्याकरण की नॉलेज नहीं होती तो क्या आप किसी से क्लियर कम्युनिकेशन कर पाते? आप तो ये बोल देते कि सपोज आप कोई लड़की हैं तो आप बोलते नहीं मैं खा रहा था, नहीं मैं जा रहा था। अरे जा रहा था नहीं, जा रही थी। वो क्यों बोल पाए आप? क्योंकि वहाँ पे आपको लिंग की पहचान है, और लिंग किसका पार्ट है? हमारा व्याकरण का पार्ट है। तो वो जो आपके क्लियर कम्युनिकेशन दूसरे से हो पा रही है वो किसकी वजह से हो पा रही है भाई? व्याकरण की वजह से। अब आप ऐसे ही जो हम बोलते हैं वही हम लिखते हैं, तो अगर आपके बोलने का, कम्युनिकेशन का ज्ञान व्याकरण से हो रहा है तो ऑब्वियसली आपकी जो राइटिंग स्किल है उसकी भी डेवलपमेंट में कौन हेल्प कर रहा है? हमारा व्याकरण ही हेल्प करता है। अब देखिए संप्रेषण कौशल के विकास में व्याकरण की भूमिका, अब हम इसको बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे। यह बालक को को ऐसी क्षमता का विकास करने में सहायक है जिससे कि वे अपने भावों को शुद्ध रूप से व्यक्त कर सकें। अब देखिए अगर मुझे नॉलेज है भाई व्याकरण की, तभी तो मैं आप सबके सामने अपने जो विचार हैं किसी टॉपिक को मैं समझा रही हूँ, तभी तो मैं समझा पाऊंगी ना। अगर मुझे व्याकरण की नॉलेज नहीं है, कहाँ पे इंग्लिश में पूर्ण विराम लगाना है, कहाँ कोमा लेना है, कहाँ पोज लेना है, तो मैं तो बिल्कुल एक साथ बोलती ही चली जाऊंगी, कहीं रुकूंगी ही नहीं, पोज ही नहीं लूँगी। वो पोज मैं क्यों ले पा रही हूँ? क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे नॉलेज है व्याकरण की, तो वो कम्युनिकेशन में हेल्प हुआ। बालकों के अशुद्ध उच्चारण को शुद्ध करने में सहायक है, बिल्कुल। इससे, इसके ज्ञान से बालकों में ऐसी क्षमता का विकास होता है कि बालक प्रश्नों का उत्तर प्रभावपूर्ण तरीके से दे सके। अगर उन्हें व्याकरण की नॉलेज नहीं होती तो उनको पता नहीं होता भाई हमें यहाँ पे लिंग कौन सा लगाना है, वचन कौन सा लगाना है, क्या हमें यहाँ पे संज्ञा का प्रयोग करना है, क्या सर्वनाम का प्रयोग करना है। अब वो कब कर पा रहा है? अगर आपने बच्चे से कोई क्वेश्चन पुटअप किया और बच्चा आंसर दे पा रहा है तो वो कब कर पा रहा है ऐसा? जब उसको व्याकरण की नॉलेज है। तो यह बच्चों में भाषा संबंधी अभिव्यक्ति का विकास करने में सहायक है और व्याकरण शुद्ध एवं सही वाचन का अभ्यास करने में भी सहायक है। बात वही है भाई सारी, देखिए आप पॉइंट पढ़ लीजिए, हर पॉइंट का मीनिंग वही निकल के आता है। अब हम पढ़ते हैं, ये था हमारा संप्रेषण में, लेखन कौशल के विकास में। अब देखिए जो हम बोलते हैं, जो हम सुनते हैं, वही हम लिखते हैं, ठीक है। अब अगर हमने बोला सही नहीं, लिखा, बोला सही नहीं, सुना सही नहीं, तो क्या हम उस चीज़ को लिख सही पाएंगे? नहीं। तो पहले व्याकरण की नॉलेज आप बोलने सुनने में लीजिए और फिर उसी व्याकरण की नॉलेज को आप लिखने के विकास में भी यूज़ करिए, ठीक है, लिखने के कौशल में भी करिए। व्याकरण ज्ञान से छात्र पढ़ी तथा सुनी हुई बातों को शुद्ध रूप से तथा विराम चिन्हों का सही प्रयोग करते हुए लेखन कौशल का विकास कर सकते हैं। बात आ गई भाई वही जो अभी मैंने डिस्कस किया है। सेकंड, यह छात्रों को लेखन शैली में मुहावरों, लोकोक्तियों का प्रयोग करने का शिक्षण देकर उनके लेखन कौशल में विकास करने में सहायक होता है। बिल्कुल देखिए, जो बात आप सुनने से या कम्युनिकेशन में पढ़ेंगे ना, वही बात आपकी लिखने में आ जाएगी कि जब आप चीज़ों को मुहावरों, लोकोक्तियों में अपनी व्याकरण का सही से प्रयोग कर पा रहे हैं और उनका मीनिंग निकाल पा रहे हैं, तो जो मीनिंग आपने निकाला उसको सही तरीके से लिखना व्याकरण की हेल्प से ही हुआ है। नेक्स्ट देखिए, व्याकरण से छात्रों में विभिन्न नए नए शब्दों की समझ विकसित हो जाती है, जिसका प्रयोग करके भी अपने लेखन कौशल का विकास आप कर सकते हैं, ठीक है। तो छात्रों को गद्य पद में, गद्य होता है, एक गद्य होता है, एक पद्य होता है भाई। जैसे एक कविता का पहरा है वो गद्य होता है, जो वैसे पहरा होता है वो पद्य होता है। तो उसमें अंतर समझा कर भी आप उनके लेखन कौशल का विकास करने में सहायक है। व्याकरण छात्रों के लेखन में संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, प्रत्यय, उत्तर, तत्सम, तद्भव शब्द आदि के प्रयोग से उनके लेखन कौशल में, देखिए अभी मैंने बताया था ना, जैसे सपोज हमें क्या सिखाया जाता है, पहले संज्ञा सिखाई जाती है, फिर सर्वनाम सिखाया जाता है। संज्ञा क्या है, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव आदि के नाम को संज्ञा का। जैसे अब फिर बच्चे को सर्वनाम सिखाया जाता है तो बच्चे को क्या बोलते हैं, राम एक अच्छा लड़का है, ठीक है, राम एक संज्ञा हो गई। राम सुबह जल्दी उठता है, तो क्या बार बार राम लिखेंगे हम? नहीं। मतलब अगर हम बार बार राम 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 का प्रयोग कर रहे हैं तो इसका मतलब कहीं ना कहीं हमें सर्वनाम की नॉलेज नहीं है, तो हम उस चीज़ को लेखन में हमारी दक्षता नहीं है। और जब मैंने उनको ये समझाया कि भाई राम अच्छा लड़का है, वह सुबह जल्दी उठता है, अब राम की जगह हमने क्या प्रयोग कर दिया, वह है, और वह क्या है भाई, सर्वनाम है। तो अगर बच्चे को हर चीज़ की नॉलेज होगी, व्याकरण के हर टॉपिक की नॉलेज होगी, तो क्या वो राइटिंग स्किल में उसकी दक्षता नहीं आएगी? बिल्कुल आएगी। तो इन सारी चीज़ों की नॉलेज बच्चे को देना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। नेक्स्ट है भाई भाषाई विविधता। ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट टॉपिक पे हम आए हैं। भाषाई विविधता मतलब बहुत सारी ऐसी हमारी, आपको पता है कि बहुभाषी देश हमारा है, जगह जगह पे भाषा बदल जाती है, तो भाषा में अंतर पाया जाता है, विविधता पाई जाती है।
अब यही हम पढ़ेंगे। भाषाई विविधता को क्या कहा जाएगा? बहुभाषिकता, मतलब जहाँ पे बहुत सारी भाषाओं का प्रयोग हो रहा है और इंडिया हमारी एक ऐसी ही कंट्री है, इसलिए यहाँ की कोई राष्ट्रभाषा नहीं है, राजभाषा है हिंदी, ठीक है। बहुभाषिकता भी कहा जाता है। और बहुभाषिकता भारत की संस्कृति का कैसा अंग है? अभिन्न अंग है। तो भारत एक बहुभाषी देश है और यहाँ एक हज़ार से भी ज़्यादा भाषा बोली जाती है, आपको पता होना चाहिए। इतनी विविधता के बावजूद कई भाषिक व सांस्कृतिक टच को भारत को एक ही भाषिक क्षेत्र के रूप में बांधते हैं। मतलब इतनी विविधता पाई जाती है, फिर भी यहाँ पे जो सांस्कृतिक टच है, पुरानी हमारी भाषा संस्कृत रही है, वो सारे भारत के क्षेत्र को एक ही उसमें बांधते हैं भाई। बहुभाषिकता पर हुए अध्ययनों से स्पष्ट हुआ कि बहुभाषिकता समाज में संप्रेषण को बाधित करने के बजाय सहायता प्रदान करती है। मतलब देखिए, बेशक से हमारा देश बहुभाषिक है, बहुभाषिक है ये तो रिसर्च से स्पष्ट हुआ है, वैसे भी हमें पता है, लेकिन उस बहुभाषिकता होने की वजह से भी हमारे कम्युनिकेशन को वो बाधित नहीं करती, बजाय कि हमें कहीं ना कहीं बहुभाषिक देश हेल्प प्रदान करता है। कोई पंजाबी बोलता है, कोई हरियाणवी बोलता है, कोई तमिल बोलता है, कोई तेलुगु बोलता है, लेकिन फिर भी किसी को संप्रेषण में दिक्कत नहीं आती। भाई इंग्लिश तो है हमारी दूसरी लैंग्वेज, अगर हम वो लैंग्वेज नहीं समझ पा रहे तो हम उन पर्सन से इंग्लिश में बात कर लेते हैं। तो ये हमें कहीं ना कहीं सहायता ही प्रदान होती है बहुभाषिक देश में, हमें कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम नहीं आती। अतः हमारी शिक्षा व्यवस्था को इसे दबाने की बजाय बनाए रखने और प्रोत्साहित करने का भरपूर प्रयास करना चाहिए। तो जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है ना भाई, जो एजुकेशन सिस्टम है वो बहुभाषिकता को दबाने की कोशिश करता है। जैसे अब मान लिया किसी स्कूल में कोई दूसरे कल्चर से बच्चा आ जाए तो उसको आ, कुछ सिखाने की बजाय आ, हम क्या करते हैं, नहीं हम इस बच्चे का एडमिशन अपने स्कूल में ले नहीं लेंगे, एक्चुअल हमारे टीचर ये नहीं बोल सकते। अरे आपके टीचर इंग्लिश तो बोल सकते हैं ना, तो आप उस बच्चे को इंग्लिश में टीच कीजिए, ठीक है। इंग्लिश तो उस सेकंड लैंग्वेज को लेके आप वहाँ पे चले तो उसको दबाने का प्रयास ना करें। बहुभाषिकता तो एक क्लास में भी होनी बहुत ज़रूरी है ताकि बच्चे को हर तरीके की संस्कृति की नॉलेज हो, हर तरीके की भाषा की नॉलेज हो, ठीक है। वो मल्टीलिंगुअलिज्म से सीखे, तो हमें उसको वहाँ पे बढ़ाने का प्रयास करना चाहिए, दबाने का नहीं। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए नाइनटीन सिक्सटी एट में आया था त्रिभाषा सूत्र, ठीक है। आ, सरकार के शिक्षा मंत्रालय एजुकेशन कमीशन ने लागू किया था। आ, ये आया था ना भाई हमारा 1968 में आई थी एक प्रणाली, फिर 86 में आई थी एजुकेशनल जो ये प्रणाली है शिक्षा प्रणाली, अब नई आई है टू टू थाउजेंड ट्वेंटी में, तो ये सूत्र उस टाइम पे लागू किया गया था। अब देखिए शिक्षण में बहुभाषिकता के लाभ एवं आवश्यकताएं।
तो क्या क्या बहुभाषिकता के लाभ होंगे? बहुभाषिकता भारत के भाषा परिदृश्य का एक विशिष्ट लक्षण भी है। उसे कक्षा की कार्य नीति का हिस्सा बनाना रचनात्मक भाषा शिक्षा का कार्य है। ठीक है, बहुभाषिक होगा तो एक क्या होगा, कक्षा में अगर बहुभाषिक बच्चे हैं तो एक तरह से ये एक रचनात्मक पार्ट हो गया कि दूसरे बच्चे भी उससे कुछ ना कुछ सीख रहे हैं। ठीक है, सेकंड, अलग अलग भाषिक पृष्ठभूमियों से होने के कारण बच्चों के शब्दों में, उनके उच्चारण में विभिन्नता पाई जाती है। तो सभी को पता होगा कि अगर बहुभाषी देश है तो भाई अलग अलग लैंग्वेज से, भाषिक पृष्ठभूमि से जो बच्चे आएंगे उनके शब्दों में, उनके विचारण में अलग अलग भिन्नता पाई जाएगी। एंड भाषिक पृष्ठभूमि के आधार पर ही किसी को पीछे नहीं छोड़ा जा सकता। तो हम सिर्फ ये कह के उन बच्चों को नकार दे, एडमिशन ना दे कि नहीं ये हमारे भाषिक पृष्ठभूमि से नहीं है और उनको पीछे छोड़ दे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। उन बच्चों को भी हर तरीके से एडमिशन दे। सपोज किसी की ट्रांसफ़र हो जाती है साउथ से और हमारे नॉर्थ इंडिया के अंदर, तो वहाँ पे हमें उन बच्चों को पीछे नहीं छोड़ना, उन बच्चों को साथ लेके हमें चलना है, क्योंकि सिर्फ एक भाषिक पृष्ठभूमि के आधार पर हम उनको पीछे नहीं छोड़ सकते। दो भाषा बोलने वाले बच्चे ना केवल अन्य भाषाओं पर अच्छा नियंत्रण रखते हैं बल्कि अकादमिक स्तर पर भी ज़्यादा रचनात्मक दिखाते हैं, साथ ही उनमें सामाजिक सहिष्णुता भी अधिक पाई जाती है। अब देखिए, दो लैंग्वेज तो बच्चे को आती ही हैं और ऐसे बच्चे को अगर आप तीसरी लैंग्वेज भी सिखाओगे ना, वो ईजिली सीख लेगा। ठीक है, आजकल देखा होगा फ्रेंच लैंग्वेज को स्कूलों में ऐड किया जा रहा है, फ्रेंच को बच्चे फ्रेंच सीखते हैं, तो इससे भी उनकी हेल्प होती है। अगर वो कल को दूसरी कंट्री में जाते हैं तो भाई ईजिली वो सब कुछ कर पाते हैं। और ऐसे बच्चों में क्या पाई जाती है, सामाजिक सहिष्णुता भी ऐसे बच्चों में अधिक पाई जाती है। द्विभाषी बच्चों की वैचारिक क्षमता अन्य बच्चों की तुलना में अच्छी होती है। मतलब वो विचार करने का तरीका जो उनका होता है ना किसी बात पे, वो उन बच्चों से अलग होता है जिनको एक ही भाषा आती है। वो हर तरीके से सोचते हैं वो बच्चे, या विविध स्तर की परिस्थितियों से जूझने में कुशल होते हैं। अब उसको अगर किसी भी तरीके की सिचुएशन उन्हें मिल जाए, अगर उनको सपोज इंग्लिश आती है तो अगर वो फॉरेन कंट्री में भी जाएंगे तो वहाँ की सिचुएशन को भी वो हैंडल कर लेंगे। और सपोज किसी ने आज तक सुनी ही नहीं इंग्लिश, तो क्या वो ईजिली सर्वाइव कर पाएगा? नहीं, वो प्रॉब्लम फेस करेगा। ठीक है, इससे स्कूल छोड़ने वाले छात्रों की संख्या में कमी, अकादमिक उपलब्धि में सुधार और विद्यार्थियों के आत्मसम्मान में वृद्धि जैसे कई फायदे हैं। ठीक है, अगर आप बहुभाषिक पृष्ठभूमि बच्चे बच्चे को देंगे स्कूल के अंदर ही, तो बच्चे स्कूल को नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि आप उनको मदर टंग में भी टीच कर रहे हैं, आप उनको बेसिक हमारी इंग्लिश में भी कर रहे हैं, हिन्दी में भी कर रहे हैं, तो बच्चे स्कूल को क्यों छोड़ेंगे। और जहाँ स्कूल में सिर्फ यही बोल दिया जाए नहीं you have to speak in English only, तो वहाँ पे बच्चा ना कई बार क्या करता है, शाई फील करता है, वो जो अपने मन के विचार है वो इंग्लिश में बोल नहीं सकता, हिन्दी आप उसको बोलने नहीं देंगे, तो ऐसे में बच्चा स्कूल को छोड़ देता है। तो इससे कमी आती है अगर आप बहुभाषिक पृष्ठभूमि को अपनाते हैं, उसकी एकेडमिक जो अचीवमेंट है उनमें सुधार आता है, आत्मसम्मान बढ़ता है बच्चे का, उसका कई गुना फ़ायदा बच्चे को होता है। कक्षा कक्षा में छात्रों द्वारा अपनी मातृभाषाओं का प्रयोग करने से छात्र अपने विचारों को सहजता से रख पाते हैं, जिससे शिक्षण अधिगम जो प्रक्रिया है वो सुचारू रूप से चलती है। यही बात अभी मैंने बताई थी कि अगर आप उनको हर तरीके से बोलने के लिए प्रेरित करेंगे तो वो अपने विचार ना ईजिली रख पाएंगे। सपोज उनको किसी टॉपिक में कोई प्रॉब्लम है तो भाई वो टीचर को ईजिली बता पाएंगे कि ma'am I feel doubt here, ठीक है, जो जहाँ पे भी उसको प्रॉब्लम है। लेकिन आप अगर उसको इंग्लिश बोलनी नहीं आती, उसको सिर्फ हिन्दी में बात करना आता है और वो ना बोल पाए तो वो अपने डाउट भी टीचर से नहीं ले पाएगा। कक्षा में विभिन्न भाषाओं का प्रयोग करना सांस्कृतिक आदान प्रदान का माध्यम है। भिन्न भिन्न भाषाओं के प्रयोग से सभी छात्र एक दूसरे की भाषा को समझने का अवसर मिलता है तथा वह अपनी मातृभाषा का सम्मान करने के साथ ही दूसरों की भाषा एवं संस्कृतियों का सम्मान करना भी सीख जाते हैं। अब देख देखिए एक क्लास में अगर अलग अलग भाषा प्रयोग करने वाले बच्चे हैं तो वो अपनी संस्कृति को भी एक्सचेंज कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, ठीक है। जैसे पंजाबी है, हिंदू बच्चे के साथ है, तो पंजाबियों में क्या फेस्टिवल है जो सेलिब्रेट किया जा रहा है, पंजाबी में किसी लाइन को कैसे बोला जा रहा है, तो बच्चे इस तरीके से सीख जाते हैं ना, तो उनको एक दूसरे की भाषा समझने का अवसर मिला वहाँ पे, ठीक है। वो अपनी मातृभाषा से तो प्रेम करे करते ही करते हैं, वहाँ पे जब उन्होंने दूसरों की सुनी तो वो दूसरों की भाषाओं, उनकी संस्कृति का भी सम्मान करना वहाँ पे सीख जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, बहुभाषिकता बच्चों की अस्मिता का निर्माण करती है। बहुभाषिकता पर हुए अध्ययनों से यह पता चलता है कि द्विभाषी या बहुभाषिकता क्षमता, संज्ञानात्मक वृद्धि, सामाजिक सहिष्णुता, विस्तृत चिंतन एवं बौद्धिक उपलब्धियों के स्तर को बढ़ाती है। इसलिए भाषाओं को विद्यालयों में एक संसाधन के रूप में प्रयोग करना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे अस्मिता का निर्माण करते मतलब बच्चे के अंदर गौरव फील होता है बच्चे को, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे अब देखिए यहाँ पे एक आया है भाई सामाजिक सहिष्णुता। सामाजिक सहिष्णुता का अर्थ क्या होता है, तो इसका विस्तृत रूप में अगर हम अर्थ की बात करें तो समाज के भीतर व्यक्तियों का समूह दूसरे समूहों से मूल्य, विचार, उनकी प्रथा, परंपरा, नैतिकता, मानदंड, उनकी आस्था, विश्वास से अलग होने के बावजूद जो दोनों समुदाय है ना वो एक दूसरे को स्वीकार करते हैं। डायरेक्ट मतलब बहुत विस्तृत रूप से बात करें तो ये होता है। ऐसे ही बहुभाषिक बच्चों की बात है कि वो एक दूसरे के, उनकी संस्कृति के, उनके लैंग्वेज के जो मूल्य हैं, विचार हैं, प्रथा है, परंपरा है, वो एक दूसरे को स्वीकार करते हैं, ठीक है। वो उनको क्या आता है, दूसरे को स्वीकार करते हैं। कुछ ऐसी बात हो जाती है तो वो उनको सहन करते हैं, भूल चूक और त्रुटि को वो नज़रअंदाज कर देते हैं। तो यहाँ पे सामाजिक सहिष्णुता का मीनिंग है ये। विस्तृत चिंतन आप सभी जानते हैं। संज्ञानात्मक वृद्धि मतलब उनके संज्ञान में, उनके कॉग्निटिव माइंड में वृद्धि होती है, ठीक है। इसलिए भाषाओं को विद्यालय में एक संसाधन के रूप में, एक टूल एज अ रिसोर्स के रूप में प्रयोग किया जाना चाहिए, ठीक है।
तो ये टॉपिक थे भाई, इसके एक दो टॉपिक ही रहते हैं, वो कल मैं कंप्लीट कर दूंगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you everyone.